Dosto ish video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने Pdf file ko jpg इमेज में कैसे convert करें। अगर आपका कोई Pdf है, उसमें कई सारे फ़ोटो हैं, या फिर आपके Pdf में जितने भी पेजेस हैं सबको आप Jpg फॉर्मेट में फ़ोटो की तरह अपने गैलरी में सेव करना चाहते हैं तो कैसे आप करेंगे, चलिए मैं आपको बता देता हूं। इसके लिए आपको किसी भी ऐप की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको कोई पैसा पे करने की ज़रूरत है, ये हंड्रेड परसेंट फ्री है। तो सबसे पहले आप अपने mobile में आ जाइए, फिर आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। अगर आप laptop या कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं तो सेम काम आपको अपने laptop या कंप्यूटर में भी करना है, जो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। तो ब्राउज़र में आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है स्मॉल Pdf. जैसे आप ये सर्च करेंगे तो सबसे पहले नंबर पर आपको वेबसाइट मिल जाएगी स्मॉल Pdf डॉट कॉम। इसको आपको ओपन कर लेना है। अब आपके सामने इस प्रकार का पेज आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। अब देखिए यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, तो यहाँ से और नीचे आइए। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सी ऑल Pdf टूल, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा Pdf to jpg, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज आ जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है convert Pdf to jpg. तो यहाँ पर बोला है चूज़ फाइल, आपको अपना वो Pdf सेलेक्ट करना है जिसको आप Jpg में करना चाहते हैं। तो यहाँ एरो दिया हुआ है, इस पर क्लिक कीजिए। अब आपका Pdf जहाँ पर भी है वहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं फ्रॉम डिवाइस सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा मीडिया पिकर, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ से आपका सभी Pdf और डॉक्यूमेंट आ जाएगा। तो अपना Pdf सेलेक्ट कर लीजिए। अगर यहाँ पर आपका Pdf file नहीं है तो यहाँ किनारे में देखिए आपको तीन लाइन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको सभी ऑप्शन मिल जाएंगे। तो आपका Pdf जहाँ पर भी है वहाँ से जाकर आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ से मैं अपना Pdf file सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, तो मैंने अपना Pdf सेलेक्ट कर लिया है। अब ये अपलोड हो रहा है, तो आपको थोड़ी देर के लिए वेट करना है। अब देखिए Pdf अपलोड हो चुका है। अब ये convert हो रहा है, convert भी हो चुका है। अब convert होने के बाद देखिए Pdf का जिप फाइल आ चुका है। तो अगर आपको एक एक करके इमेज को डाउनलोड करना है तो यहाँ देखिए आपके Pdf के जितने भी पेजेस हैं सब यहाँ पर आ जाएगा, आप उसको एक एक करके डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर अगर आप एक ही बार में सभी इमेज को डाउनलोड करना चाहते हैं, सभी फाइल्स को डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आपको जिप फाइल डाउनलोड कर लेना है। यहाँ देखिए नीचे आपको जो एरो दिख रहा है इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको जिप फाइल दिख रहा है, इसका आप नाम भी चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसका नाम रख दिया है स्मॉल Pdf convert. अब आपको इसको रीनेम कर देना है। अब इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमारा जिप फाइल डाउनलोड हो चुका है। अब चलिए इसको हम ओपन करते हैं। तो आपको आ जाना है अपने mobile के फाइल मैनेजर में। अब यहाँ पर आपको चले जाना है डाउनलोड्स में। डाउनलोड्स में आने के बाद यहाँ पर आपको जिप फाइल मिल जाएगा जो आपने डाउनलोड किया था। अब इस पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आपका सभी इमेज आ जाएगा, लेकिन इसको आपको एक्सट्रैक्ट करना होगा, यानी कि इमेज को जिप फाइल से निकालना होगा। तो यहाँ नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा एक्सट्रैक्ट, इस पर क्लिक कर दीजिए।
फिर यहाँ पर आपको एक्सट्रैक्ट पर क्लिक कर देना है। अब देखिए सभी इमेज जो है वो एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। अब इसको आप यहाँ से कॉपी करके पहले कहीं और पर मूव कर दीजिए किसी और फोल्डर में। तो मैंने फाइल को सिलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा मूव, यहाँ मूव पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ से आप बाहर आ जाइए। आप जिस भी फोल्डर में अपने इमेज को रखना चाहते हैं उस फोल्डर को सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे यहाँ पर मैं डी सी I am वाला फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। फोल्डर में आने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा मूव here, आपको इस पर क्लिक कर देना है। आपका सारा इमेज यहाँ पर मूव होकर आ जाएगा। अब आप चाहें तो अपनी जिप फाइल को डिलीट कर सकते हैं। अब चलिए मैं आपको गैलरी में चलकर भी दिखा देता हूँ। ये देखिए गैलरी में मैं आ गया हूँ और मेरे Pdf के जितने भी फाइल्स थे, जितने भी पेजेस थे, वो सब Jpg में convert होकर मेरे गैलरी में सेव हो चुका है। ये आप देख सकते हैं सब मेरे गैलरी में आ चुका है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।